एक वाइरस जिसका रिजन किसी को पे नहीं पता उसकी वज़े से लोग अपनी स्मेलिंग का सेंस खो देते हैं इसके आगे क्या होगा क्या लोग और वी सेंसेस खो देंगे या आज क्या हमारी मुवी पर्फेक्ट सेंसेस जो 2011 की एक हॉलिवड मुवी है इसमें हम देखेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा रखता है तो फ्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कर दिजेगा बीना किसी तरी के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है यह जो स्टोरी है यह हमारी में क्यारेटर इसका नामे सूजन यह हमें बता रही है कह दिये उन देनों स उसको और एक लटकी के साथ हूँ बेड में देखते है वो आज रात उसके साथ intimate हुआ था वो उसे उठाता है और कहता है मैं किसी के साथ बेड में सो नहीं सकता उसे नीन नहीं आती है यह लटकी गुसा हो के है चेथिये हम दोनों अभी-भी intimate हुए और तु मुझे बाहर निकाल रहे हो अगले सीन में हम सुजन को इसकी सिस्टर के साथ देखते हैं वो बहुत ही अपसेट थी क्योंकि अभी अभी उसका ब्रिक अब हुआ है बहुत दिनों से वह कामबर भी नहीं गई थी यह दोनों सी के पास आये हुए थे वहां के पत्र उठाकर आगाश में फेक काम सुजन करते हैं सुजन का कली उसे एक पेशन्ट दिखाने के लिए लेकर जाता है उस पेशन्ट की वाइफ बाहर ही खड़ी थी वह गयती है अचानक से उसका आवाज तूट गया वो रोने लग गया और उसके बाद उसकी स्मेल चली गए पेशन्ट को एक ही जगा पर बन करकर रखा था तो बहुत ही फ्रस्टेट था अपनी वाइफ के बाद उसे जाना था सुजन बोचती है तुमने इसे बन करकर क्यों रखा है उसका कली कहता है इस टाइप के बहुत सारे कैसे हमें देखने को मिले है अलग-अलग देशों में स्प्रेड हो रहा है दो मेल का सेंस फिर से वापस आजाएगा जादा कुछ डरने की जरूरत नहीं है नेक सेंसे में पता चलता है कि सुजन के अपार्मेंट के पास से माइकल का रेस्टोरेंट है वो फोन पर बात कर रही थी तो माइकल ने उसे स्मोकिंग करता हुआ देखा उसे सिगरेट मांगता सिगरेट के बाद लाइटर भी मांगता है सुजन इरिडेट होकर कहती है कि आप घर में आ जाओ यही बोर्डिंग कर लो माइकल मजाग में कहता है मैं तो तुम्हें जानता भी नहीं उसने अपने आपको इंट्रडूस कराया कहा कि मैं एक शेफ हूँ और इस रेस्टोर मे शायद पानी से आ रहा है किसी नेशन ने डिलिबरेटली इस वायरस को स्प्रेड किया होगा इनकी कोई भी तहरी राइट नहीं थी अब इनके पास एक यूप्शन है कि इन्हें डरना नहीं है जो भी होता है वो देखते रहना है इसके बाद वायरस बढ़ने लग गया उन्होंने रेस्टरांट में खाना खाना विबन कर दिया एक दिन माइकल रेस्टरांट के बाहर था सुजन अपना काम करकर घर आई तो एक दुसरे से मिले सुजन हमेशा माइकल को सेलर बुलाती है माइकल कहता है कि मैं एक शेफ हो वो कहती है कि मैरे फादर एक सेलर थे व वो फिर उसके लिए बहुत ही अच्छी सी डीश बनाता है। अचानक से सुजैन भी रोने लग जाती है। उसे अपने फादर की बहुत ही याद आ रही थे। रोने के बाद उसके भी स्मेल का सेंस चला गया। माइकल उसे सहार देने के लिए उसके पास आया। तो कहती है कि वाइरस शायद कंटेजियस हो सकता है। पर माइकल को कुछ फरक नहीं पड़ा। वो उसे हग कर लेता है। वो उसे फिर घर लेकर आता है। सुजैन जब शान्त हुए तो फिर माइकल रोने लग गया। इस बार सुजैन माइकल का सपोर्ट बने। जा रहा है। फिर से उन्होंने अपनी लाइफ कंटिन्यू की है। रेस्टार्ण में जाकर धिनर वगरा करना उन्होंने स्टार्ट कर दिया। अब लोगों का स्मेल जा चुका है। तो माइकल और उसकी टीम जो भी खाना बनाती है। उसमें इंग्रिडियन्ट जाता डालती है। जिससे टेस्ट आ सकया। सुजन हम से कहती है, लोगों का स्मेल चला गया। इसके साथ ही, वह स्मेल से जो पुरानी मेमरी जाती थी, वो भी चली गए। नेकसिन में माइकल सुजन को डेट के लिए पुछता है। वो इसके लिए मना कर रही थी, पर बहुत सारे ओप्शन्स उसने उसे दिया। सुजन ने हस दिया, वो इसके साथ डेट पर आई। रिवर के पास एक लेड़ी गाना का रही थी। इस गाने में अलग-अलग स्मेल को डिस्क्राइब किया गया था, जिसे लोग अब मिस करते हैं। आज की इनकी डेट बहुत ही अच्छी थी। सुजन माइकल से पुछती है, कि अब हम क्या करें। माइकल कहता है, तुम्हारे साथ में घर आ सकता हो। अगर तुम नहीं चाहती है, तुम आगे चली जाना, मैं तुम्हें फॉलो कर लूँगा। वो बहुत ही पस्वेस्यू है, तो एक घर आते हैं, एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते हैं। इंटिमेट होने के बाद, माइकल सुजैन को स्मेल करने की कोशिश करता है, पर कर नहीं पाता है, उसे बुरा लगता है, कहता है, फर्स टाइम ही मुझे तुम्हें स्मेल कर लेना चाहिए था। सुजैन उसे गहती है, अब मुझे अकिला रहना है, जिस तरीके से माइकल किसी भी लड़की को उसके साथ सोने नहीं देता था, उसी तरीके से सुजैन मी उसके साथ करती है, माइकल डेस्परेट होकर अपना कार्ड उसे दे कर जाता है, अगली दिन माइकल एक ग्रेव को विसिट करने के लिए गया वहाँ कुछ लोग थे जो उसे कहते हैं कि उसे फ्लावर्स बहुत पसंद थे एलिस तुम वो तो ला सकते थे यह वर्ल में क्या हो रहा था इसके बारे में बहुत सारे लोग की अलग-अलग थेरिस थी किसी को लगा कि एक नेशन ने दूसरे नेश काम करते-करते सुजैन का कली अचानक से डिस्टब हो गया वो जब थोड़ा सा शान्द हुआ तो उसे बहुत ज़्यादा भूख लगी थी उसे जो भी मिला वो एनिमल की तरह खाने लग गया एकी टाइम पर सब लोग के साथ यह हुआ जब सब लोग खोश में आये तो वो एक दूसरे से रिलेटेड है तो शायद इसी वज़े से इन दोनों पर अफेक्ट हुआ है मेबी यह वायरस प्रेड नहीं होगा माइकल बोचता है अगर हुआ तो क्या होगा सुजैन कहती है तो फिर बहुत बुरा होगा और भी कुछ दिन गुजर गये मौर्नी में सुजै करने से पहले मैं तुम्हें किस करूंगा शाम में हम डेट पर चलेंगे सुजैन को भी यह सब अच्छा लगा इनकी रिलेशनशिप अब अच्छे से डेवलप हो रही है माइकल फिर से काम पर आया उसके बॉस कहते हैं कि अब लोग कुछ भी टेस्ट नहीं कर सकते रेस्ट के लिए होट होती है कुछ कोल्ड होती है इन सब का अच्छे से कॉम्बिनेशन अगर उनने दिया तो लोग रेस्टार्ण में खाना खाना स्टार्ट कर देंगे वैसी भी लोग रेस्टार्ण में फील के लिए जाते हैं यह माइकल का इडिया सक्सेस हुआ थोड़ी दिनों हो गया डांसिंग हो गया वह भी ट्रंक हो सकते हैं सिगरेट स्मोक कर सकते हैं यह दोनों फिर डांस कर रहे थे सुजन कहती है हम एक गेम खेलते हैं हमारे जो भी सिगरेट से हम एक दूसरे को बता देंगे मेरे सिस्टर के बच्चों को मैं हेट करती हूं मैं प्रिटेंड क केता है मेरी girlfriend को एक बीमारी हो गये वो बहुत ही serious थी और उसकी death होने वाली थी उसे बीमार देखकर मैं बहुत ही डर गया था उसके final days में उसे छोड़ कर में भाग गया अब उसकी death हो चुकी है पर फिर भी उसकी grave को जाकर मैं विजिट करता हूं मुझे बहुत ही guilty मैसुस हो आजकल जब में तुम्हारे साथ हो तो गिल्टीने जरा कम हो रहा है यह सुनकर सुजन उसे हग कर लेती है कहती है हम दोनों बहुत ही घटिया लोग है इस पर बहुत असते हैं एक दिन फिर से लोग का हीरिंग का सेंज चला गया वो कुछ भी सुन नहीं सकते थे जब यह उन्हें क्वारंटाइन कर दिया गया लोग घर में हैं तो उन्हें फूर्ड देने का कॉंटाइट माइकल के रेस्टराण को दिया जाता है पहले जो भी सर्व करते थे अब वह सब अलावड नहीं है अब उन्हें सब लोग को सिर्फ फ्लैट और फ्लोर देना पड़ेगा जैसे कि नुडल्स वेगरा जब माइकल और सुजन एक साथ थे तो सुजन गाड़ी रोग लेती है शांती से सिटी के सब आवाजों को सुनते है क्योंकि शायद ये उनका किसी भी चीज़ को सुन पाने का लास्ट टाइम है इसके बाद ये घर पर आया अब माइकल को गुस नहीं दे सकते इसी वज़े से स्पेशल हो माइकल बहुत ही ज़ादा वाइलेंट हो रहा था तो जल्दी से घर से बाहर निकल जाती है वो जब शांत हुआ तो वो रियलाइज करता है कि उसने बहुत सारी गलत चीज़े सुजन से कही थे वो सुजन की पीछे-पीछे घर से बाहर निकलने की कोशिश करता है पर गवर्मेंट के लोग उसे घर में कौरेंटाइन कर देते हैं उसने सुजन को कौल किया कहता है जो भी कह रहा था यह सब डिसीज की वज़े से था इसका कोई भी मीनिंग नहीं है नेकसिन में सुजन की भी हीरिंग चली जाती है माइकल उसे जो कहा था उस वज़े से बहुत ही हार्ट रोकन थी वो फिर अपनी सिस्टर के पास आई वो माइकल के बारे में अपनी सिस्टर को कहती है तो उसकी सिस्टर उसे सहारा देती है और फिर से थोड़े दिन गुजर चुके है सुजन और माइकल एक दुसरे से मिल नहीं र करता था वहाँ पर लोग जाकर सिर्फ वाइबरेशन को फील करते हैं सुजन हमसे कहती है कि लोग इन सब चीजों से भी कमफरटेबल हो गए कुछ लोग फ्यूचर के लिए रेडी हो गए अगर शायद सब लोग अंदे हो जाते हैं तो अपने आपको ट्रेंड करने लग गए सुजन माइकल से मिलने रही तो बहुत ही हार्ट प्रोकन था एक दिन सुबा हुए तब सब लोग को बहुत ही अच्छा लग रहा था अंदर से वो खुश थे और उन्हें लग रहा था कि जिन से वो प्यार करते हैं इनके पास उसे जाना चाहिए मूवी में हमने देखा है कि जब भी लोग के सेंसेज जाते है तो बहुत ही गुसा होते है पर इस बार अलग हो रहा है इस बार वो खुश है और लोगों से मिलना जाते है सुजन भी रेयलाइज करते है कि अब वो देख नहीं पाएगी जल्दी से वो भागते भागते माइ एकल भी उसे ही ढून रहा था एक दूसरे को ढून लेते हैं करने वाले थे मतक्झा से सुझा नहीं मैं से हमारे आसवा सब जो भी होगा एक कुछ भी मैटर नहीं करेगा क्योंकि जिंदगी चलती रहती है पूरी मोई का पॉइंट ही ये है मुझे हम से कहती है क्या हमारे साथ ऑचे भी बुरा हुआ उस के बाँ भी हमारी जिन्दगी चलती अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुविज लेकर आते रहे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजे बेल नोटमेशन आइकों दावरे मत भुलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मुवी के साथ तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये